दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप gmail पर कॉन्टैक्ट save कैसे कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हो कि gmail पर हम जो है contact number को कैसे save रख सकते हैं, कई बार क्या होता है कि अगर आपका जो है मोबाइल कहीं पर भी अगर आपका मोबाइल खो जाता है या फिर अगर आपका मोबाइल रीसेट हो जाता है, तो अगर आपके जो है contact number अगर आपके मोबाइल के सिम कार्ड में जो है अगर आपके फ़ोन पर जो है save रहते हैं तो वो सारे के सारे जो है मोबाइल नंबर जो है डिलीट हो जाते हैं, इरेज हो जाते हैं। लेकिन अगर आपके जो है contact number अगर आपकी जो है gmail आईडी पर जो है save रहेंगे तो अगर आपका फ़ोन खो जाता है या फिर आपका मोबाइल जो है रीसेट हो जाता है, फिर भी आप अपने नंबर को फिर से रिकवर कर सकते हो। तो इसके लिए अगर आप भी जानना चाहते हो कि gmail पर हम जो है नंबर को कैसे save कर सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर से गूगल कॉन्टैक्ट करके आपको जो है इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना चाहिए। दोस्तों, आपको जो है गूगल कॉन्टैक्ट आपको जो है सर्च करना है और इस वाले गूगल की जो है कॉन्टैक्ट एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। और इसके बाद आपको अपने मोबाइल में इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको उस आईडी को लॉगिन करना है जिस पे आईडी पर आप जो है contact number save करना चाहते हो। तो यहाँ पर मैंने जो है आईडी सेलेक्ट कर ली है। इसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर की ओर इस थ्री लाइन ऑप्शन पर क्लिक करना और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सिंपली सेटिंग्स पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे, इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे की ओर इंपोर्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इंपोर्ट पर क्लिक करोगे, इसके बाद आप अपनी gmail आईडी पर जहाँ से भी आप जो है नंबर को इंपोर्ट करना चाहते हो, अगर आपके सारे जो है मोबाइल नंबर जो है यहाँ पर आपकी सिम कार्ड पर जो है save है, अगर आपके मोबाइल में जितने भी नंबर है वो सभी के सभी आपकी सिम कार्ड में जो है save किए हुए हो, तो उन नंबर को आप जो है अपने gmail आईडी पर ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो यहाँ पर जिस भी सिम से आप जो है नंबर को इंपोर्ट करना चाहते हो अपनी gmail आईडी पर, सिंपली आपको उस सिम को सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको ओके पर क्लिक करना और इस पर क्लिक करते ही आपके सिम कार्ड पर जो भी नंबर रहेगा वो आपकी gmail आईडी पर इंपोर्ट हो जाएगा। तो फिलहाल आप देख सकते हो यहाँ पर जो है मेरा नंबर save नहीं है, इसलिए यहाँ पर जो है नंबर शो नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर मैं V C F file select कर लेता हूँ, इसके बाद ओके पर क्लिक करता हूँ। और यहाँ से अगर आपकी किसी भी दूसरी ईमेल आईडी पर है तो यहाँ से भी आप जो अपनी जिस भी ईमेल आईडी पर कॉपी करना चाहते हो यहाँ से आप कर सकते हो। तो फिलहाल आप देखते हो जैसे आप इंपोर्ट पर क्लिक करो तो यहाँ पर आपकी जो है सिम शो हो जाएगी। तो फिलहाल मेरे सिम कार्ड पर कोई भी नंबर save नहीं है, इसलिए यहाँ पर जो है कॉपी नहीं हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा ऑलरेडी दो नंबर यहाँ पर जो है सेव्ड है। तो अगर कुछ इस तरीके से अगर आपके सिम कार्ड पर नंबर save रहेगा तो वो सारा का सारा नंबर यहाँ पर आपकी जो है gmail आईडी पर save हो जाएगा। इसके बाद सारे कॉन्टैक्ट यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे। और अगर आप न्यू कॉन्टैक्ट को save करना चाहते हो तो यहाँ पर प्लस ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ से आप जो है जिसका भी नंबर save करना है उसका नेम डालना है। इसके बाद यहाँ पर आपको उनका फ़ोन नंबर डालना है और इसके बाद सिंपली आपको ऊपर की ओर save पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करते हैं आपकी जो है gmail आईडी में उसका नंबर save हो जाएगा। तो इस तरीके से आप gmail पर कॉन्टैक्ट को save कर सकते हो। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।